एंड अब बात करें इस थीम के सबसे मेन हाईलाइट फीचर के बारे में, जो इसका लॉक स्क्रीन आपको फुल कस्टमाइज देखने को मिल जाता है, जहां आपको डिफरेंट टाइप का एनिमेशन देखने को मिल जाता है। Hi guys, welcome back again with the brand new video. तो गाइस फाइनली आप सभी के लिए एक और कस्टमाइजेशन लेके आ चुका हूँ। एंड यहाँ पे आपको डिफरेंट टाइप के लॉक स्क्रीन देखने को मिलेगी, जहाँ पे आपको काफी कमाल के एनिमेशन देखने को मिलेंगे एंड यहाँ पे लुक आपको अच्छा देखने को मिलेगा। तो वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर देना, साथ ही चैनल पर पहली बार विजिट किया तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लेना। इस टाइप की वीडियोस आपको इस चैनल पर देखने को मिलती रहती है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले बात करते हैं इस थीम के होम स्क्रीन के बारे में। आपको नॉर्मल से देखने को मिलेगी, जहाँ पे आपको एक नॉर्मल सा वॉलपेपर देखने को मिलेगा, बट मैंने यहाँ पे एक क्लॉक विजिट ऐड कर रखी है। साथ ही आइकन्स की बात करें वो आपको कंप्लीट चेंज देखने को मिल जाता है, जिनका लुक आपको डिफरेंट टाइप का देखने को मिल जाता है। And system icons and normal icons में आपको डिफरेंट टाइप का कलर भी देखने को मिल जाता है। इस थीम के आइकन्स आपको अच्छे देखने को मिल जाते हैं। एंड साथ ही अब बात करें इस थीम के कंट्रोल सेंटर के बारे में, तो ये theme miui 12.5 को सपोर्ट करती है एंड miui 13 को भी सपोर्ट करती है, बट कंट्रोल सेंटर आपको चेंज देखने को नहीं मिलता, आपको नॉर्मल साइज देखने को मिल जाता है। एंड इस थीम के कंट्रोल सेंटर में आपको वॉलपेपर चेंज देखने को मिलता है एंड आपको टोंगल्स में ज्यादा इफेक्ट देखने को नहीं मिलता, आपको नॉर्मल से देखने को मिलता है। एंड ये theme light mode and dark mode दोनों को सपोर्ट करती है। एंड साथ ही आगे बात करें इस थीम के सेटिंग वे के बारे में, वो भी कंप्लीट चेंज हो जाती है, जिसका लुक आपको डिफरेंट टाइप का देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पे भी आपको काफी इंटरेस्टिंग सा वॉलपेपर देखने को मिल जाता है। एंड फोंट की बात करें तो आपको व्हाइट कलर की देखने को मिल जाती है, जो कि इस थीम के अकॉर्डिंग काफी अच्छा लुक प्रोवाइड करती है। एंड साथ ही यहाँ पे सेटिंग वे के टोंगल्स की बात करें, वो भी कंप्लीट चेंज देखने को मिल जाते हैं, जिसका लुक अच्छा देखने को मिलता है। एंड अबाउट फोन के बारे में बात करें, अबाउट फोन का लुक भी आपको अच्छा देखने को मिल जाता है, जहाँ पे आपको miui 13 का आपको लोगो मेंशन किया गया है एंड देखने में काफी अच्छा लुक प्रोवाइड करता है। एंड साथ ही इस थीम के वॉल्यूम बार के बारे में बात करें, वॉल्यूम बार आपको नॉर्मल से देखने को मिलेगा, ज्यादा चेंज आपको देखने को नहीं मिलेगा। एंड आगे बात करें इस थीम के फोन कीपैड के बारे में, तो फोन कीपैड भी कंप्लीट चेंज देखने को मिल जाता है, जहां पे आपको वॉलपेपर तो सेम देखने को मिलता है, बट आपको जो फोंट देखने को मिलती है व्हाइट कलर की देखने को मिल जाती है। एंड यहाँ पे कुछ डिफरेंट टाइप के एनिमेशन भी देखने को मिल जाता है, बट आपके पास miui का फोन डायलर होगा तो ही चेंज होगा, गूगल डायलर होगा तो वो चेंज नहीं होगा। एंड देखने में काफी अच्छा लुक प्रोवाइड करता है। एंड अब बात करें इस थीम के सबसे मेन हाईलाइट फीचर के बारे में, जो इसका लॉक स्क्रीन आपको फुल कस्टमाइज देखने को मिल जाता है, जहां आपको डिफरेंट टाइप का एनिमेशन देखने को मिल जाता है एंड काफी इंटरेस्टिंग आपको फीचर्स भी देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पे आपको सर्कल में कुछ टोंगल्स दिए गए हैं जो कि यार प्रॉपर वर्क करते हैं। एंड जैसे आप राइट साइड में स्वाइप करोगे तो आपके सामने कुछ डिफरेंट टाइप के और भी ज्यादा टोंगल्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि अच्छा लुक प्रोवाइड करते हैं। एंड साथ ही इस थीम में आपको और भी ज्यादा कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाता है। जैसे आप ब्लू वाले टिक के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ और फंक्शन ओपन हो जाएंगे जो कि यार प्रॉपर वर्क करते हैं। एंड साथ ही इस थीम में आपको एक डिफरेंट टाइप की चार्जिंग एनिमेशन भी देखने को मिल जाती है, जिसका लुक आपको इंटरेस्टिंग सा देखने को मिल जाता है। एंड देखा जाए तो थीम काफी इंटरेस्टिंग है। साथ ही अब बात करें इस थीम को डाउनलोड कैसे करना है, तो आपको थीम स्टोर एपीके ओपन करना है एंड आपको ये वाला नेम सर्च कर लेना है, जो कि 14.7 एमबी की थीम है एंड काफी इंटरेस्टिंग थीम है। ये theme light mode and dark mode दोनों को सपोर्ट करती है। इस थीम को आपको नेम से ही सर्च करना होगा। थीम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि miui 13 इंस्टॉल होने की वजह से लिंक डालने में कुछ प्रॉब्लम आ रही है। उसका प्रॉब्लम का सोल्यूशन मैं जल्दी कर दूंगा। एंड ये थी एक छोटी सी वीडियो, पसंद आई हो तो लाइक कर देना, साथ ही चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। इस टाइप की वीडियोस आपको इस चैनल पर देखने को मिलती रहती है।